नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम Dr Nagender Yadav है। जब भी आप कोई बर्ड्स लाते हो तो बर्ड्स को ला करके आप कैसे चेक करेंगे कि आप जो बर्ड्स लेकर आए हैं वो स्वस्थ है या नहीं। देखिए, कुछ पॉइंट्स मैं बताऊंगा जो कि आप बर्ड्स को एग्जामिन करके आप ये पता लगा सकते हो कि आपने जो बर्ड्स लिया है या कहीं से आपको गिफ्ट मिला है वो बर्ड्स हेल्दी है या नहीं। देखिए, सबसे पहले तो ला करके बर्ड्स की बिहेवियर को, एक्टिविटीज़ को देखिए, यानी बर्ड्स को एक खुले रूम के अंदर छोड़ दीजिए और आप देखिए कि जो एक्टिव बर्ड्स होता है हमेशा उड़ेगा या इधर उधर घूमता फिरता रहेगा, जबकि जो बीमार बर्ड्स होगा, जी आप बीमार लेकर आए, वो एक कोने में जा करके दुबक करके बैठ जाएगा। उसकी एक्टिविटीज़ देखिए, मतलब उसकी जो बर्ड्स की जो नॉर्मल चिर्पिंग साउंड्स होती है, जो अपनी आवाज़ में जो चिल्लाता है, आवाज़ निकालता है, एक हेल्दी बर्ड्स हमेशा उस तरह की ही आवाज़ निकालेगा। यदि ऐसा कुछ नहीं है तो आप ये मान के चल सकते हैं कि आपका बर्ड जो है बीमार है या उसमें बीमारी के कोई लक्षण स्टार्ट हो गए हैं, आप उसको आइडेंटिफाई कर सकते हैं। दूसरा, फिर आप बर्ड्स के फैदर से आप ऊपर से पहचानिए। देखिए, बर्ड्स की जो नॉर्मल कलर्स होते हैं बड़े ही चटकीले होते हैं, अट्रैक्टिव होते हैं, बिल जबकि एक बीमार बर्ड्स होगा उसका जो कलर होगा, उसका बॉडी शाइनिंग नहीं करता होगा, बिल्कुल एकदम डल डल होगा, कलर्स एकदम से फीके पड़ चुके होंगे। तो ऐसा कोई भी बर्ड्स मत लीजिए जिसके की कलर्स फीके पड़ गए। उस टाइम में बर्ड्स की जो है स्किन के ऊपर शाइनिंग होनी चाहिए, कलर्स एकदम ब्राइट चमकीले होने चाहिए, चमक मारते हुए होने चाहिए। आप यदि बर्ड्स के आइज़ की तरफ देखेंगे, एक हेल्दी बर्ड्स की आइज़ होती है बिल्कुल चमचमाती हुई होती है, बिल्कुल शाइनिंग करती हुई होती है, जबकि बीमार बर्ड्स की एक आंख बंद होगी या दोनों आंखें बंद होगी, आंखों में सूजन हो सकती है। आंखों में आप यदि गौर से देखेंगे तो उसकी आइज़ के अंदर कोई वाटरी डिस्चार्ज भी हो सकता है, पानी भी गिरता हो सकता है, या आइज़ के अंदर आपको पस भी नज़र आ सकता है। तो इस चीज़ के भी सिम्टम्स को आप आइडेंटिफाई कीजिए। बीमार पक्षी में जो सबसे मेन होता है, आप उसको वेंट पोर्शन को आप चेक कीजिए। बर्ड्स को उठा करके जहाँ से आपका बर्ड्स बीट करता है, देखिए जब भी बीमार बर्ड्स होता है उसमें वॉमिटिंग या मोशंस, दो चीज़ें ऐसी होती हैं जिस तरह के सिम्टम्स बर्ड्स बीमार में अक्सर मिलेंगे। हो सकता है आप कहीं से लेकर के आए हो, लेकिन आने के बाद अगर बर्ड्स ने लूज मोशन डायरी क्या होगा, यदि आप वेंट वाला पोर्शन चेक करते हो तो बर्ड्स की वहाँ पंखों के ऊपर यदि गौर से चेक करेंगे तो वहाँ पर आपको बीट लगी हुई मिलेगी। उस बीट को ही आप आइडेंटिफाई करके आप ये पता लगा सकते हो कि आपका बर्ड्स बीमार है या हेल्दी है। यदि कोई बीट नहीं लगी है और आपका बर्ड्स आने के बाद यदि पूप एकदम सॉलिड कर देता है, इट मीन्स आपका बर्ड्स बिल्कुल हेल्दी है, उसमें डाइजेस्टिव सिस्टम बिल्कुल ओके, किसी भी प्रकार का इन्फेक्शन नहीं। जबकि बीमार बर्ड्स में पूरा नीचे से जो फैदर वाला पोर्शन है वहाँ पे देखेंगे पूरा, आ, उसके जो कह सकते हो वेंट पोर्शन में जो है डायरिया होगा तो वहाँ पे पूरा डर्टी होगा, नीचे से गंदा होगा। तो ऐसा बर्ड्स का भी मत लीजिए, या अगर है तो उसके ट्रीटमेंट कराने की कोशिश कीजिए। बीमार बर्ड्स की जो बीक होती है वो भी एक अपने आप एक इंडिकेशन होती है। नॉर्मल जो बीमार बर्ड्स होता है आप अक्सर देखते हैं उसकी चोंच के साइज में डिसिमिलिटी आती है, एक चोंच छोटी हो जाती है, एक बड़ी होती है। जबकि जो रेगुलर एक हेल्दी बर्ड्स की जो बीक होनी चाहिए, जो दोनों चोंच है उनके साइज बिल्कुल एक जैसे होने चाहिए, क्योंकि जब चोंच छोटी बड़ी ऊपर नीचे एक जैसी होगी तभी आपका बर्ड जो है प्रॉपर तरीके से खाना उठा पाएगा।
और खाना उठाने का मतलब है कि आपका बर्ड्स प्रॉपर भरपेट खाना खा पा रहा है। यदि चोंच छोटी बड़ी है, बर्ड्स खाना नहीं खा पा रहा है, ऐसी कंडीशंस में बर्ड्स में आप कह सकते हो एनीमिक भी हो सकता है या वीकनेस आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी, या आपके बर्ड्स को भरपेट भोजन ना मिलने की वजह से उसका वेट काफ़ी कम मिलेगा। बर्ड्स के जो लेग्स होते हैं, आप लेग्स को देखिए, ये उसके नेल्स को देखिए, एक बीमार बर्ड्स में अक्सर उसके जो पंजे नाखून होते हैं अक्सर बड़े हो जाते हैं, क्योंकि जो हेल्दी बर्ड्स होता है पेड़ के ऊपर बैठ करके या परचीज के ऊपर बैठ करके अपने नाखूनों को घिसता रहता है, जबकि एक बीमार बर्ड्स में इतनी हिम्मत नहीं होती, वो हमेशा पर्चे पे ना बैठ करके केज के कोने में ही बैठेगा। तो उसकी आप जो नेल्स हैं उनको देखकर भी आइडेंटिफाई लगा सकते हैं कि आपका बर्ड्स बीमार है नहीं। दूसरा, बीमार बर्ड्स में अक्सर जो है बम्बल फुट देखा गया। बम्बल फुट होता है बर्ड्स के जो पैर का नीचे का हिस्सा होता है, अक्सर उसमें स्वेलिंग होती है या वो मोटा हो चुका, यानी इट मीन्स कोई ना कोई आपके बर्ड से इन्फेक्शन कैच किया है, उसकी बम्बल फुट की वजह से आप देखेंगे कि आपका बर्ड्स लंगड़ा करके चलना शुरू कर देता है। यदि ऐसा कुछ है तो उस बर्ड्स को तुरंत आप आइडेंटिफाई कीजिए और उसका ट्रीटमेंट करने की कोशिश कीजिए। सबसे जो मेन होता है कील बोन होती है बर्ड्स की। जैसे ही आपने बर्ड्स को हाथ में लिया है, सबसे पहले उसकी जो चेस्ट बोन होती है आप उसको फील कीजिए। एक हेल्दी बर्ड्स में आपको कील बोन कभी भी महसूस नहीं होगी, जबकि बीमार बर्ड्स जो होगा आप जैसे ही आप उसको कील बोन को टच करेंगे वो अलग से महसूस होगी, यानी बॉडी का वहाँ का जो है फैट डिसॉल्व हो चुका होगा। और ये एक बीमार पक्षी का सबसे मेन लक्षण होता है। यदि बर्ड्स हेल्दी है तो हेल्दी बर्ड्स में कभी भी आप उसकी कील बोन को महसूस नहीं कर सकते हो, जबकि बीमार बर्ड्स में टच करते ही फैदर्स के नीचे सबसे पहले कील बोन होगी। आज मैंने इस वीडियो के माध्यम से आपको कुछ ऐसे सिम्टम्स बताए हैं जो कि एक बीमार पक्षी में होते हैं। यदि आपको ऐसा लगता है कि आपके पक्षी में इनमें से कोई भी लक्षण है तो उसको या तो इमीडिएट ट्रीटमेंट की ज़रूरत है, या ऐसे बर्ड्स को आप दूसरे बर्ड से आप अलग करके अपने दूसरे बर्ड्स को बीमार होने से बचा सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।